Bina ATM Card Ke Phonepe account kaise banaye और उससे मनी ट्रांसफ़र कैसे करें और यूपीआई पिन कैसे बनाएं, आज की इस वीडियो में हम आपको लाइव प्रोसेस बताने वाले हैं और ये करके आपको दिखाने वाले हैं, क्योंकि मैंने ऐसा किया है इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं। और आपके पास भी ATM card Debit Card नहीं है तो आप Phone pe चला सकते हैं और यह कोई ट्रिक नहीं है, यह Phone pe खुद कहता है Bina ATM Card के भी आप Phone pe चला सकते हैं। सबसे पहले Phone pe एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, वहां से क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। इसके बाद जिस भी मोबाइल नंबर से आप Phonepe अकाउंट को चलाना चाहते हैं उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे इंटर करें। उसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। उसके बाद ओटीपी के द्वारा आपका Phonepe अकाउंट यहाँ पे सफलतापूर्वक बन जाएगा। इसके बाद अलाउ पर क्लिक करके परमिशन आप दे दें। तो चलिए हम यहाँ पे अलाउ पे क्लिक करके परमिशन सारा कुछ दे दें। देखिए जो भी आपके बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसी मोबाइल नंबर को आप Phone pe में इंटर करेंगे, तभी तो Phone pe में बैंक अकाउंट आपका लिंक होगा। इसके बाद आप क्या करेंगे, ऐड बैंक अकाउंट पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे बैंक जो भी है उसको आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका एसबीआई का है एसबीआई पे क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पे अदर बैंक है तो अदर बैंक पे आप क्लिक करेंगे। अगर यहाँ पे बैंक का नाम आपको सर्च करना है तो सर्च पे आप क्लिक करके आप बैंक का नाम भी सर्च कर सकते हैं। तो जो भी आपका बैंक है उस पे आपको क्लिक कर देना है। आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे जो है सफलतापूर्वक ऐड हो जाएगा Phone pe में, बशर्ते आपके सिम में मोबाइल नंबर पे रिचार्ज होनी चाहिए अनलिमिटेड पैक से। तो यहाँ पे मेरा जो है Phone pe में बैंक अकाउंट लिंक हो चुका है। देखिए Bina ATM Card के हम Phone pe में अकाउंट भी बना चुके हैं और Bina ATM Card के Phone pe में बैंक अकाउंट को भी ऐड कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पे सवाल ये आता है यूपीआई पिन को बनाने के लिए ATM Card तो चाहिए, लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिनसे Bina ATM Card के भी आप यूपीआई पिन बना सकते हैं। तो इस प्रोसेस के लिए आप एक वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले Phone pe के होम पेज पे आप आ जाइए और प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए और जो भी बैंक अकाउंट को आपने लिंक किया है उस पे आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे यूपीआई पिन का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे रीसेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिखेंगे जिनसे आप यूपीआई पिन बना सकते हैं, एक आधार कार्ड और एक ATM card. ATM card आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपके पास आधार कार्ड होंगे इसीलिए आधार नंबर पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको आधार नंबर इंटर करना पड़ेगा शुरू के सिक्स डिजिट। तो चलिए हम यहाँ पे शुरू के सिक्स डिजिट यहाँ पे इंटर कर देते हैं। इसके बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद आधार की तरफ से ओटीपी आएगा, ओटीपी को इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे राइट वाले निशान पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा, ओटीपी को इंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे आप यूपीआई पिन सेट कर लेंगे, जो भी आप मन चाहे। उसके बाद फिर से वही यूपीआई पिन को सेट करेंगे। इसके बाद राइट वाले निशान पे क्लिक करके आपका आधार कार्ड से यूपीआई पिन सेट हो जाएगा। अब आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ पे हम आपको मनी ट्रांसफ़र भी करके दिखाते हैं। सबसे पहले क्यूआर कोड को स्कैन करके मनी ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्कैनर है क्यूआर कोड का, यहाँ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे परमिशन दे देंगे कैमरे का और यहाँ पे जो हम क्यूआर कोड को स्कैन कर लेंगे। स्कैन करने के बाद यहाँ पे आप जितना भी अमाउंट को भेजना चाहते हैं Phonepe के अकाउंट से, तो यहाँ पे आप उस अमाउंट को इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके और यहाँ पे पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे जो आधार कार्ड से यूपीआई पिन बना है वो यूपीआई पिन इंटर करके आप यहाँ पे पैसे भेज सकते हैं। और आप यहाँ पे देखना चाहते हैं पैसा गया है कि नहीं, तो यहाँ हिस्ट्री वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका पाँच रुपया ट्रांसफ़र हो चुका है। और यहाँ पे आप खाते का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो खाते का बैलेंस चेक करने के लिए आपको बैंक बैलेंस पे क्लिक कर देना है। जो भी आप आधार कार्ड से यूपीआई पिन बना है उसी से आपको चेक करना है। तो जो भी बैंक अकाउंट का आप बैलेंस चेक करना चाहते हो उस पर आप क्लिक करेंगे तो जो आधार कार्ड से ही आपने यूपीआई पिन बनाया है उसको आप यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद आपको बता दिया जाएगा कि आपके खाते में कितने बैलेंस है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे खाते में कितने बैलेंस है, तो यहाँ पे दिखा दिया गया है।
इसी प्रोसेस से
से आप Bina ATM Card Ke Phonepe चला सकते हैं और Phonepe में अकाउंट भी लिंक कर सकते हैं और यूपीआई पिन भी बना सकते हैं और मनी ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं।